तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा D.D.U.C के बारे मितलब दीन दयाल उपादय कॉलिज के बारे में वह कॉलिज ऑफ केमपस का जो की नौर्थ केमपस और साउथ केमपस के काफी कॉलिजिस से बेटर है इसकी प्लेश्मेंट की बताऊं इसके इंफ्रसेक्चर की बताऊ इसके मैंने आल्रेडी रिव्यू दे रखके आप वहां पे जाके चेक आउट कर सकते हो तो सबसे पहले बात करते हूं इसकी नियर रेंकिंग की जो की पहले अंडर 15 आती थी कुछ यह पहले की बात करूं लेकिन जो 2023 की रेंकिंग आई है वो 24 आई है स्टिल यह काफी डीस इसराज कॉलेज और गारगी कॉलेज यह हमारे टॉप 10 डेली उनिवेस्टी कॉलेजिस हैं जिसमें इंफ्रसेक्टर की बात करूं और इफ्रेंट कोर्सिस के लिए अलग अलग होते हैं वैसे तो लेकिन अगर बात करूं तो यह अंडर 10 आता है आपका दीन दियाल उपाद स्टूडेंट से मुझे पता चला है इनका जो प्लेसमेंट है काफी डीसेंट और काफी ज्यादा एक्टिव भी है कंपनी की बात करूं तो सबसे पहले मैं बताऊंगा पहले मैंचेमेंट स्टूडी के बारे में जो कि काफी कम कॉलेजिस में डेली उइनविश्टी के यह वन ओफ दा है जिसके अंदर सेकंड यह कॉलेज है जो जिसने यह वाला कोर्स अनॉंस के था इसके लवा सही सुपदेव कॉलेज है और दीन दयालुपाद्ध है इसके केशव महाविद्याल यह कुछ कॉलेज है जो BMS प्रोवाइड करते तो अगर BMS आप करना चाहते हो यह वन ओफ दा बेस्ट कॉलेज रहेगा आपके लिए इसके लावा काफी कॉर्स यह प्रोवाइड करता है तीनों स्टीम के बीए इंग्लिश ओनर्स बीए प्रोग्राम B.C. Life Science, Physical Science, B.C. Mathematics, Chemistry, Computer Science, B.C. Electronics काफी को आपको साइड में शो हो जाएगा वैसे तो अब बात कर ले तो इसके एक्सपेक्टेट सीटी स्कोर के बारे में वैसे तो यह कोई भी प्रिडिक्ट नहीं कर सकता कि इस साल की जो कॉट आउस हैं वो कितनी रहेंगी क्योंकि इस स अगर आपको अडिमीशन लेना है तो आपके 650 प्लस होने चाहिए बीकॉम ओनर जैसे कोर्सिस के लिए और B.C. जैसे कोर्सिस के लिए आपके 360, 370 प्लस आपके नंबर होने चाहिए अगर आपको दीन द्याल उपाद्दे में अडिमीशन लेना है BMS की कट आउस इतनी 650 प् मिलेगी आपके 600 प्लस भी है तो भी आपको दीन द्याल उपाद्दे में अडिमीशन मिल सकता है जनरल कटिकरी की बात करो SCST, OBC की थोड़ी और कम रहेगी उसके अकौर्डिंग आप लगा सकते हो अब बात कर ले तो इसके infrastructure की जो यार काफी अच्छा है ठीक है एरिया की बात कर दो 7.7 अकर में इसका campus बना हुआ है वन दा बेस्ट लाइबरेरी यह दीन द्याल उपाद्दे की जो की तीन फ्लोर में spread हो रखी है सेपरेट होस्टेल से बोई और गल्स के लिए स्पोर्स कॉंप्लेक्स ही बात कर तो बैडमिंटन कोर्ट स्क्वैश कोर्ट टेबल टैनिस, केरम बोर्ड, चैस और आर्चरी जैसी चीजे आपको इसमें कॉलेज में देखने को मिल जाएंगी इसके लाओ कुछ फेक्ट्स बताऊं तो 2016 के लिए वन ओफ दा बेस्ट कॉलेज का कलाया गया था साइंस कॉलेज इसके लिए इसकी जो निव मिल्टिंग मनी है औ वाइ-फाय फैसिलिटी, वर्ल्ड क्लास लाइबरेरी, बिगर और बेटर कैंटीन और इंडोर गेम जैसी चीजे भी आपको देखने को मिलते है जो कि मैंने आपको अल्रेडी बता दिया है और स्पोर्ट्स फैसिलिटी भी काफी बेटर है जो की प्रीविएस लोकेशन में इनका जो कॉलेज था उससे काफी बेटर इनकी स्पोर्ट्स फैसिलिटी है जो की अब न्यू विल्डिंग के अंदर है इसके अलावा है और मैंने आपके लिए एक वीडियो प्रिपेर करी जी इस कॉलेज की आप यहां पर देख सकते हैं बात करोई है तो सुसाइटिज के सपार्ट बनना चाहते हैं तो लिटरेशी तियाटर डेटिंग सुसाइटी बेटिंग सुसाइटीै डान सुसाइटी । ठाइनिस सुसाइटी काफी societies हैं, अगर आप societies का part बनना चाहते हैं, ज़र societies का अगर आप पार्ट बनते हैं, तो आपको placement, internship जैसी चीजे भी वो provide करते हैं, और आपको एक अच्छी guidance मिलती है उस topic के बारे में, तो अगर आप किसी dance में, theater में, literacy में, इसके लबाव एको club भी society है, उसका भी आप पार बन सकते हो, काफी चीजे हैं, जो आपको यहाँ पर सीखने को मिलती हैं, तो societies का आप जरूर पार्ट बन सकते हैं, one of the best societies है, दीन दयालुपाद्य की, इसके लाबाव एर location की बास बास बहुत तो off-campus जवारका में एक college located है, NSIT काफी popular engineering college है, उसके पास पढ़ता है, metro भी आ अतनी active नहीं है, लेकिन year by year यह इंप्रूफ कर रहे हैं, इसके लाब college off-campus में, North campus and South campus के college से थोड़ा दूर है, लेकिन उससे उतना effect नहीं पढ़ता है, just कि आपको एक मैं रेटिंग बताना चाहूं, तो 5 में से मैं इसको 4 star दूँगा, बाकि campus life और infrastructure इस चीज को आप काफ आप मेरे को comment section में बता सकते हैं, तब तक मिलते हैं next video में, तब तक ले all the very best